फ्रेंड्स, जो बड़े ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट्स आती हैं उसके बाद क्या आ, उसी पैटर्न पे चीज़ें होती हैं जैसा कि वो कहते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। कई बार ब्रोकरेज हाउसेस के जो रिजल्ट्स होते हैं, जो भी एनालिसिस होती हैं वो फेल भी होते हैं और कई बार जो है वो सही भी होते हैं। बड़े-बड़े ब्रोकरेज हाउस के पास जो है अपने रिसर्च की जो है एक अच्छी खासी टीम होती है और उसके आधार पर वो प्रिडिक्ट करते हैं कि कोई पर्टिकुलर प्राइस जो है कोई शेयर का वो कहाँ जा सकता है, ऊपर नीचे वो अपग्रेड, डाउनग्रेड, स्टेबल, इस तरह की रेटिंग्स जो है वो प्रोवाइड करते रहते हैं। इस वीडियो में फ्रेंड्स एक ऐसी कंपनी के ऊपर अच्छे खासे एक ब्रोकरेज हाउस ने जो है वो रेटिंग दी है, तो टारगेट दिया हुआ है, उसके ऊपर बात करते हैं। फ्रेंड्स, चैनल पर रहे तो सब्सक्राइब करें। चलिए इस वीडियो में देखते हैं वो कंपनी कौन सी है। तो फ्रेंड्स, ये जो कंपनी है वो है Jubilant Foodworks. Jubilant Foodworks पे Jubilant Foodworks पे जो ब्रोकरेज हाउस है वो है सिटी ग्रुप। सिटी ग्रुप्स ने जो बाय रेटिंग दी है वो 619 के लिए यहाँ पर दी है। Jubilant Foodworks ने कहा है कि इन्फ्लेशन के कारण जो है उनके पर बिल जो आइटम है वो लोअर हो गए थे और ट्रेडिंग थोड़ी इनकी कम हो गई थी, जिसके कारण कि यहाँ पर इनके रिजल्ट जो है वो प्रभावित थे। लेकिन अब हो सकता है कि यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म ट्रेजेक्टरी है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो यहाँ इन्होंने टारगेट बढ़ा करके यहाँ पे 619 किया हुआ है। तो आइए देख लेते हैं किस प्राइस पर अभी अवेलेबल है और टेक्निकल्स पर यहाँ पर थोड़ा सा मंथन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये रहा चार्ट Jubilant Foodworks का। Jubilant Foodworks में आप देख सकते हैं कि लगातार अपने ऊपरी स्तर से ये कमजोरी आती गई, डाउन ट्रेंड में स्टॉक जो चल रहा है वो अभी भी कंटिन्यू है, लेकिन थोड़ी सी आपको यहाँ पर मजबूती दिख रही है स्टॉक में। तो ये स्टॉक जो है नौ सौ रुपए के ऊपर, नौ सौ रुपए के ऊपर यहाँ पे 26 अक्टूबर 2021 को था और उसके बाद लगातार इस स्टॉक में कमजोरी हुई और इनफैक्ट इस स्टॉक में 52 वीक जो लो था 412 रुपए, यहाँ पे आप देख सकते हैं 412 रुपए का ये 16 मार्च को ही यहाँ पे इसी साल हिट किया है इसने, यानी कि इसी महीने हिट किया है। और उस आधार पर यहाँ पर अगर एक सपोर्ट लेवल को अगर हम खींचने की कोशिश करें फ्रेंड्स, तो ये मल्टी ईयर सपोर्ट लेवल है यहाँ पर। इसके पहले ये स्टॉक जो है इस पॉइंट पर आया था फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो डेट है वो है 2020, नवंबर 2020 के लेवल्स पर इस स्टॉक ने अपने आप को उपस्थिति दर्ज कराई। अब आपको मैं इस स्टॉक के थोड़ा सा जूम कर दूं इस चार्ट को, तो आप देखिए लगातार इस स्टॉक में कमजोरी आई है और न्यूज़ के बाद भी कुछ अच्छा खासा यहाँ पर तो नहीं हुआ है। तो स्टॉक जो है इस समय 435 रुपए पर इसने क्लोजिंग दी है और कमजोरी लगातार इसमें बनी हुई है। तो इस पर्टिकुलर लेवल पर फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पर रेजिस्टेंस और सपोर्ट की बात करूँ तो इस कंपनी का जो अगला जो रेजिस्टेंस है वो 460 रुपए का है। 460 467 का ये रेजिस्टेंस इस समय इस स्टॉक पर काम कर रहा है। अगला जो रेजिस्टेंस है वो है 435 के ऊपर 460 और उसके ऊपर की अगर आप बात करेंगे फ्रेंड्स तो वो लक्ष्य है 475। तो 460 और 475 के लिए आप यहाँ पर इस लेवल को जरूर ध्यान रखिएगा, जो कि अभी आना मेरे ख्याल से थोड़ा सा टफ होगा क्योंकि अभी Q4 के रिजल्ट्स अभी इस कंपनी के आने बाकी हैं। बाकी जो अगर आप सपोर्ट लेवल की बात करेंगे, अगर ये सपोर्ट लेवल टूटता है तो वही 410 420 410 उसके नीचे है और उसके बाद काफ़ी नीचे के स्तर है, यानी कि 370 के भी लेवल्स इस स्टॉक में आपको आ, मिल सकते हैं। अगर ये स्टॉक फर्दर कमजोर हुआ 410 के नीचे तो 370 के भी लेवल्स यहाँ पर दिख सकते हैं। लेकिन आ, सारा कुछ यहाँ पे डिपेंड करेगा फ्रेंड्स कि Q4 के यहाँ पे रिजल्ट्स कैसे होते हैं। तो फटाफट इसके कुछ फंडामेंटल्स देख लेते हैं फ्रेंड्स, तब तक आप सब्सक्राइब कर लें चैनल को। ये आपको Q4 का रिजल्ट मैं दिखाता हूँ। दिसंबर 2019 में एक हज़ार सत्रह सत्तर करोड़ रुपए का सेल्स था, जो कि आपका दिसंबर 2020 में 1070 अगेन उसी के आसपास है। दिसंबर 2021 में 1200 करोड़ हुआ और 1332 करोड़ रुपया जो है आपका दिसंबर 22 में हुआ। तो 1200 1200 इस तरह से करते हुए गया 1070 1070 और उसके बाद 1200 एंड then आप देख सकते हैं कि ठीक ठाक यहाँ पे वृद्धि हुई है, लेकिन मार्केट एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से ईयर ऑन ईयर यहाँ पर 26% का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था वो घट के माइनस फोर परसेंट यहाँ पर बाईस परसेंट पे आया। और उसी तरह से अगर आप नेट प्रॉफिट की बात करें तो 80 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, जो कि पिछले दिसंबर में 133 करोड़ रुपए का था और पिछली बार क्वार्टर ऑन क्वार्टर में 132 करोड़ रुपए का था। यानी कि जो इनके क्यू ऑन क्यू के रिजल्ट्स की बात करें या ईयर ऑन ईयर रिजल्ट की बात करें तो दोनों ही प्रेशर में थे। और अब क्योंकि इतना बड़ा ब्रांड है और अच्छा खासा इनका जो है मार्केट में मार्केट शेयर है, तो अब Q4 के रिजल्ट्स काफ़ी जो है यहाँ पर डिसिसिव हो जाएंगे कि किस तरह से कंपनी आगे जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस पूरे के पूरे वीडियो में जो Jubilant Foodworks के ऊपर ये सिटी ग्रुप का यहाँ पर एनालिसिस आपने देखा कि लॉन्ग टर्म जो इनका ट्रेजेक्टरी है वो इंटैक्ट है, उसमें कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। लेकिन क्योंकि कुछ क्वार्टर्स में क्यू थ्री की बात करें या क्यू टू की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा दबाव था क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ रहा था। मार्जिन कंपनी का जो है पिछले क्वार्टर की बात करें और उससे कंपेयर करें दिसंबर 21 की, तो वहां पर 4% मार्जिन जो है वो कंपनी का खो चुकी थी। तो अगर इस क्वार्टर में कंपनी उसको बरकरार रखने में सफल रहती है तो Jubilant Foodworks जो है यहाँ से बाउंस बैक करने की स्थिति में फ्रेंड्स हो जाएगा। अदरवाइज यहाँ पे जो वीकनेसेस है वो कंटिन्यू रहेगी फ्रेंड्स। I hope friends की Jubilant Foodworks पर ये अपडेट आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो में इतना ही friend, thank you so much.